Hello friends, welcome to DKS IAS ACADEMY. Friends, आज डेट तेरह तारीख है, देखते हैं तेरह जनवरी को कौन कौन सा आर्टिकल आपके लिए Dainik Jagran में इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, पहला जो आर्टिकल है ये सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दिया अमल पे, ठीक है। मतलब इसमें ना सुप्रीम कोर्ट बताया कि इम्प्लीमेंट अभी नहीं होगा, ये जो तीन कृषि कानून है, ठीक है, तीन कृषि कानून है, इस पे अभी रोक लगा दिया है, ठीक है, इम्प्लीमेंट पे। तो फ्रेंड्स, आपको पता है कि किसान अभी लगभग में डेढ़ महीने से ऊपर से इस पे विरोध कर रहे थे। सरकार ने भी बोला कि आपको हटाने, ओ, सॉरी, सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला कि गवर्नमेंट को आपकी इसको हटाने में क्या दिक्कत हो रही है। तो जो भी हुआ, ये आर्टिकल एक बार पढ़ लीजिएगा क्योंकि थोड़ा इशू बड़ा था। और अभी ना चार, चार सदस्य कमेटी का गठन किया गया है, ठीक है, जो कमेटी अब इस पे विचार देगी कि इसको क्या करना चाहिए आगे, ये आप सुप्रीम कोर्ट को देगी रिपोर्ट, ठीक है। तो चार कमेटी बनाया गया है, आगे देखते हैं चार कमेटी क्या रिपोर्ट देती है सरकार को, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आगे सेकंड जो आर्टिकल है चीन पाकिस्तान के बारे में है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे ये नहीं पढ़ना है उतना ज्यादा, इतना ज्यादा हमें सिर्फ ये देखना है भारत चीन पाक, चीन पाक का रिलेशन क्या है और उसमें भारत, समझ गए ना, तीनों का कंबाइन कर लीजिएगा चीजें, ठीक है। भारत चाइना और पाकिस्तान का रिलेशन मतलब आर्थिक तौर पे क्या है, स-, समझ गए ना इस चीजों को। मतलब सी, सीओपी जो जाता है वन बेल्ट वन रोड योजना, यहाँ पे भारत जैसे है, ठीक है, तो यहाँ से जाता है ना, तो इससे क्या प्रभाव पड़ता है, राजनीति में क्या प्रभाव पड़ रहा है, उसके अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, पाकिस्तान के, चाइना के अर्थव्यवस्था पे, तो ये सब चीजें आप कंबाइन करके एक बार पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये तीन, तीन सब, अ, मतलब देख लीजिए, जैसे चाइना पाकिस्तान रिलेशन पूछ देगा तो इसमें आपको इंडिया के बारे में बताना पड़ेगा कि इंडिया के बारे में पूछ, पूछ सकता है कि इंडिया का क्या परिप्रेक्ष्य है इस पे, ठीक है, इंडिया का क्या नुकसान हो रहा है, क्या लाभ हो रहा है, तो ये चीज यूपीएससी पूछती है। अब दो, दो, दो कंट्री के बीच रिलेशन छोड़ के अब तीन, तीसरा कंट्री भी ले रही है यूपीएससी, तो इसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट आपके लिए। सेकेंड पेज में एक भी आर्टिकल नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। हाँ, तो इसमें शिक्षा से ही मजबूत भारत निर्माण, ठीक है। आपको पता है गांधी जी ने बोला था कि एजुकेशन ही ऐसा जरिया है जिससे कि भारत का निर्माण, एक सही समाज का निर्माण हो सकता है, सब समाज का। तो हमारे जो अजीत डोभाल जी है, इन्होंने भी वही बोला है। कल आपको पता है स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन था, युवा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, तो उ-, वहीं पे इन्होंने बोला कि शिक्षा से ही नया भारत का निर्माण हो सकता है। तो एजुकेशन के लिए आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आर्टिकल पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, राजनीति वाले में आर्टिकल नहीं है इंपॉर्टेंट आपके लिए।
देखिए अभी नया न्यूज में आया था कि चैटिंग के लिए, व्हाट्सएप चैटिंग के लिए, ठीक है, कि मैंने बताया था जो प्राइवेसी डाला गया कि ए और बी, ठीक है, आपसे बात करते हैं हम, ठीक है, तो जो बात करेंगे बीच में कौन देखेगा, व्हाट्सएप देखेगा। यदि ऐसा कुछ होता है फॉरवर्ड किसको करेगा, फेसबुक को करेगा। बट इसने अभी व्हाट्सएप बताया कि जैसे निजी था वैसे ही निजी रहेगा। तो हो सकता है ये इन्होंने अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस किए हो, ठीक है। एक बार ये आर्टिकल देख सकते हैं आप, उतना एकदम स्पीड में पढ़िएगा, उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये पढ़ लीजिए बस हो गया खत्म, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल देखिए, ये जो मैंने बोला था ना चार कमेटी बनाई गई थी, ठीक है, चार सदस्यीय कमेटी, तो ये जो चार सदस्य है ना, ये अशोक गुलाटी, ठीक है, प्रबोध जोशी, भूपेंद्र सिंह मान, ठीक है, अनिल, तो इस सब के बारे में ना आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, इनके बारे में ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत जरूरी है क्योंकि ना पूछा जा सकता है कृषि कानून पे जो चार, चार कमेटी बनाई गई थी इसका अध्यक्षता किसने किया था, ठीक है, इनमें से तीन का नाम दे देगा, एक का नाम नहीं देगा, ऐसे करके आप देख सकते हैं। ये पढ़ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आपके लिए। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कोविड ये सब नहीं, देखिए ब्राजील में वैक्सीन ये सब, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है ये आर्टिकल। इसमें आपको ब्राजील का मैप देखना है, ठीक है, ब्राजील का मैप कहाँ है, इसके कौन कौन सा कंट्री इसके साथ लगता है, ऐसे करके आप पढ़ाई करिए, ठीक है। इसमें इसका मुख्य सिटी कौन कौन सा है, फेमस सिटी, ये चीज आप देख लीजिएगा। कोई यहाँ पे कोई रिवर जाता है क्या, कोई फेमस नेशनल पार्क है क्या, ऐसे करके ज्योग्राफिकल के, ज्योग्राफी के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ब्राजील हमारे लिए राजनीति के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज आप देख लीजिएगा, मैप जरूर देख लीजिएगा। यहाँ से आप रोज मैप करते रहिए ना, तो कोई स्पेशल मैप करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आज आप ब्राजील का मैप देख लीजिए। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बर्ड फ्लू चलता रहेगा दोस्त, इसको अब, अब हम मान के ही नहीं चलते हैं क्योंकि ये अब ट्रेंड ही में रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखिए, राजाजी नेशनल पार्क, ये नया राजाजी नेशनल पार्क कहाँ है दोस्त बताओ, ये उत्तराखंड में है, ठीक है, उत्तराखंड में है राजाजी नेशनल पार्क। ये आपको नहीं पढ़ना है आर्टिकल, वहां से शेर गायब हो गया नहीं, देख सकते हैं लॉयन जो है, ठीक है, सॉरी टाइगर, ये यूएन का किस लिस्ट में है, ठीक है, तो ये सब देख सकते हैं। देखिए राजाजी नेशनल पार्क क्यों फेमस है, यहाँ पे क्या कौन कौन सा, और देखिए कौन कौन सा उत्तराखंड में और कौन कौन सा नेशनल पार्क है, ठीक है, या वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये आपको आज देख लेना है, ठीक है। ऐसे पढ़ाई करिए। राजाजी नेशनल पार्क लिए इस पे अपना विकिपीडिया करिए राजाजी नेशनल पार्क, वहां पे आपको मिलेगा कि इस, फिर देखिए कि उत्तराखंड में कौन कौन सा नेशनल पार्क या वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी है, वो आपने देख लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे कौन सा ऐसा जानवर है या फोना है, ठीक है, जो क्रिटिकली इंजर्ड है या आयन के किस लिस्ट में है, तो ये सब चीज देख लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ से कोई भी रिवर जाता है कि नहीं जाता है, जो रिवर जाता है उसका सहायक नदी कौन सा है, ये आप देखिएगा ना, तो इसी को बोलते हैं 365 एंगल से आप पढ़ाई करिए, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल आपके लिए एलएससी, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है इस पेज में। देखिए यहाँ पे अपनी ज्ञान परंपराओं का महत्व समझे, ठीक है, ज्ञान का परंपरा का महत्व समझे, ये ना आपके लिए ऐसे के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि फिलोसफिकल टाइप का क्वेश्चन पूछने लगता है, ठीक है, फिलोसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ से ये आर्टिकल आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, ओके। उसके बाद ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। नेताजी के भाषण स्पीच जरूरी नहीं है, इसको हटाइए। ये महिला सशक्तिकरण तीन चार दिन से मैं बता ही रहा था, यदि आपको जरूरत लगे आपने कवर नहीं किया होगा तो यहाँ से एक बार फिर आर्टिकल पढ़ के महिला सशक्तिकरण के बारे में, ठीक है, कवर करके आप कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप इसको स्किप कर सकते हैं। ये कौन सा पेपर में जा सकता है फ्रेंड्स? जीएस का पेपर वन में भी जा सकता है, ठीक है, और ऐसे भी इस पे पूछा जा सकता है, सोसाइटी के पार्ट से पूछ सकता है, और इसको जीएस पेपर टू में भी, ठीक है, पूछा जा सकता है, सोशल जस्टिस के, ठीक है, इसमें भी पूछा जा सकता है आपको। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये दोनों भी इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। देखिए लिंग अनुपात मतलब आप हरियाणा में ना कुछ सुधार हुई है, आपको पता है गवर्नमेंट ने क्या चलाया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो इससे ना कुछ देखा जा सकता है कि हम ना समाज में ना कुछ दिमाग में सोसाइटी के आदमी के ना जनता के दिमाग में हमने एक चीज डाला है कि बेटी को बचाओ बेटी को पढ़ाओ, तो इससे ना थोड़ा सा हमें रिजल्ट अच्छा मिल रहा है। तो ये बहुत ही खुशी की बात है कि कुछ योजना चलाने के बाद, इंप्लीमेंट होने के बाद यदि उसका सही परिणाम निकलता है, ठीक है, तो हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। एक हजार बालक पे अभी भी कितना है, नौ सौ बाईस है, तो पहले इससे भी कम था, पहले आठ सौ सोलह या कि अप्रोक्सली ऐसे था। तो देखिए ये बहुत ज्यादा इंप्रूव हुआ है और कोशिश करेंगे कि इससे भी ज्यादा इंप्रूव हो, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल इसमें देखिए जीडीपी को तेजी करने के लिए सर्विस सेक्टर को देना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे ना सर्विस सेक्टर की हिस्सेदारी है कितने परसेंट है, चौवन परसेंट। देख सकते हैं आप कितना ज्यादा हमारा कंट्रीब्यूट करता है सर्विस सेक्टर। तो सर्विस सेक्टर हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सर्विस सेक्टर को ना हमारे पूरे वर्ल्ड में ना एक बोलते हैं ना लोहा माना जाता है, वो माना जाता है हमारे मतलब इंडिया के सर्विस सेक्टर को, ठीक है। यहाँ पे जितने भी आप देखेंगे वर्ल्ड क्लास बीपीओ, ठीक है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर सब यहाँ पे भरे पड़े रहते हैं, ठीक है। हमारा आई आईटी हब है कहाँ पे, बैंगलोर हो गया, पुणे हो गया, गुड़गांव हो गया, ये सब ना पूरे आईटी का हब बन गया है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो ये आर्टिकल आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, क्रिकेट से।
ये महाभियोग वाला चलता रहेगा, यदि आपने कवर नहीं किया होगा तो कवर कर लीजिए लक्ष्मीकांत से, ठीक है। इंडिया में क्या प्रावधान है महाभियोग चलाने का। नेक्स्ट आर्टिकल, नेक्स्ट आर्टिकल नहीं है, इन्होंने नेपाल के जो प्रधानमंत्री पहली बार नहीं बोला है कि इंडिया, इंडिया का जो पार्ट है उसको ये नेपाल का पार्ट बताते हैं, ये ऐसे ही इनका पॉलिटिक्स चलता रहेगा, ये सब हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए जीआईटी टैग क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। जीआईटी टैग क्यों दिया जाता है, कब दिया जाता है, किस राज्य में कितना जीआईटी टैग है, ये आप लोग को दे, देख लेना है, ठीक है। ये वाला मैं बोल रहा हूँ। और देखिए नेक्स्ट आर्टिकल, नेक्स्ट आर्टिकल है कि वायु प्रदूषण से गर्भपात का खतरा है, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, एक नोट कर लीजिए, ठीक है। वायु प्रदूषण का जब कारण बताइए, नुकसान, ठीक है, नुकसान क्या क्या होता है, तो उसमें आप लिख लीजिएगा कि गर्भपात में जब प्रेग्नेंट वुमेन को प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो ये यहाँ से ए, एक पॉइंट नोट कर लीजिएगा बस, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.